बड़े बड़े घरों में बहुत सारी बातें होती रहती हैं, कभी अंबानी का न्यूज़, कभी अडानी का न्यूज़, कभी अनंत अंबानी की शादी का न्यूज़, तो कभी अभिषेक बच्चन के डाइवोर्स का न्यूज़। तो ये सब बड़े बड़े न्यूज़ हैं जो आते आते रहेंगे, जाते रहेंगे। लेकिन एक बात जो आपके मन में बैठा लेना है, दिमाग में बैठा लेना है, वो ये कि इन सब के न्यूज़ का आपके एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है। पिछले पाँच छः दिनों से हम लोग अडानी का जो न्यूज़ है, जो जो भी न्यूज़ है जिसमें उनको अरेस्ट वारंट दिया गया, ऐसे बहुत सारे बातें जो न्यूज़ में चल रहा है और जो बहुत सारे यूट्यूबर हैं उन पे लगे वीडियो लगे वीडियो बना के अपना व्यूज़ को बटोर रहे हैं। इन सब का मैं क्लियर कट बोलता हूँ, इन सब का आपके एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है, ये आपके एग्जाम में आने वाला नहीं है। लेकिन हाँ, इस न्यूज़ की वजह से जो एक सेंट्रल टॉपिक निकल के आता है, किससे यह न्यूज़ लिंक है, ये इंपॉर्टेंट है और वही न्यूज़ मैं आपको लेके आया हूं जो कि है आपका सेकी। ये पूरा जो मामला है, इस पूरे मामला में जो सबसे इंपॉर्टेंट मैटर जो आया है, जो आपके Current Affairs में है, जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, जो आपके सेंट्रल गवर्नमेंट से रिलेटेड है, वो है आपका सेकी। सो हम लोग समझ, समझने जा रहे हैं solar energy corporation of India limited SECI. तो सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि ये सेकी है क्या और एक्चुअल में ये अडानी से रिलेटेड क्यों है, आखिर अडानी के साथ साथ इसका नाम क्यों आ रहा है, ये जो पीएसयू है, सेकी जो पीएसयू है, इसका नाम आखिर में क्यों आ रहा है। तो ये सब हम हम लोग ये सब कुछ हम लोग समझेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि ये सेकी आखिर में करती क्या है। देखिए, SECI stands for Solar Energy Corporation of India Limited, a government owned enterprise. देखिए, ये एक पीएसयू है। ये कैसा है? पीएसयू है, नवरत्न कंपनी है। इंडिया में, लेकिन इंडिया में कंपनियों को जो पीएसयूज हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, उसको स्टैंडर्ड तीन कैटेगरी में बांटा गया है। डिपेंड करता है कि उसका लास्ट जो रेवेन्यू उसका क्या रहा है और उस रेवेन्यू के अकॉर्डिंग ही उसको एक स्पेशल दर्जा दिया जाता है, जैसे कि महारत्न है, नवरत्न है और मिनी रत्न है। तो जैसा लेसन जैसा उसका आपका परफॉर्मेंस होगा वैसा सरकार के द्वारा उसको फंडिंग की जाती है और उसका उपाधि अलग-अलग दी गई है। महारत्न है, नवरत्न है, मिनी रत्न है। तो जो सेकी है वो आपका पहले मिनी रत्न था और मिनी रत्न से बन गया है नवरत्न। जैसे अगर बात करेंगे महारत्न की तो एनटीपीसी है, आईओसीएल है, बीपीसीएल है, एचपीसीएल है। तो इसे बहुत सारे हैं जो आपके महारत्न कंपनी हैं। तो ये क्या है? ये आपका एक पीएसयूज है जो enterprise that work in the renewable energy sector, renewable energy sector में ये काम करती है। इसको कब एस्टेब्लिश किया गया था? 2011 में एस्टेब्लिश किया गया था। SECI is a central public enterprise CPSE under the ministry of new and renewable energy, MNRE इसको शॉर्टकट में बोलते हैं। जो न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड जितने भी प्रोजेक्ट हैं, ये सारे प्रोजेक्ट का काम सेकी ही करती है।
It work on project related to solar, wind, hybrid, green hydrogen, green ammonia and green storage system. मतलब अगर हम बात करें कि सेकी करती क्या है, तो सेकी उन सारे प्रोजेक्ट पे काम करती है जो आपका सोलर से रिलेटेड हो, विंड से रिलेटेड हो, हाइब्रिड हो, ग्रीन एनर्जी हो, ये सारा काम सेकी ही देखती है। इनके बाहर के भी क्लाइंट होते हैं, मतलब फॉरेन क्लाइंट होते हैं और फॉरेन के साथ एग्रीमेंट होते हैं, उसके अनुसार ये वैसा प्रोजेक्ट तैयार करके उनको देते हैं। अगर हम सेकी का लेसन, सेकी का जो आ, अगर टोटल परफॉर्मेंस देखें कि वो कितना इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रही है, मतलब ये जो वो प्रोजेक्ट पूरा कर रही है, उस प्रोजेक्ट के पूरा होने से, चाहे वो विंड का कर रही होगी, चाहे वो सोलर का कर रही होगी, चाहे वो हाइब्रिड कर रही होगी, वो जो भी अपना प्रोजेक्ट पूरा करती है, उस पूरा करने से कितना इलेक्ट्रिसिटी वो जनरेट कर पा रही होगी, वो इसका ये ग्राफ है। तो इस ग्राफ में अगर आप देखेंगे 2023-24, दो, 2023-24 का जो फाइनेंशियल ईयर है, उस फाइनेंशियल ईयर में देखा जाए तो कितना है, 65.32 गीगावाट। तो 65.32 गीगावाट का जो प्रोडक्शन हो रहा है न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी के द्वारा, वो सेकी के द्वारा ही किया जा रहा है। ये इमेज आपके सेकी के वेबसाइट से ही है। अगर हम स्टेटस की बात करें कि सेकी को क्या-क्या स्टेटस मिला है, in 2024 the Ministry of Finance granted SECI as the status of Navratna. देखिए मैं आपको पहले ही बोल रखा हूँ, महारत्न, नवरत्न, मिनी रत्न। तो इन इसको जो मिला है वो नवरत्न का स्टेटस मिला है, which gives it more financial and operational autonomy. जैसा उसको अवार्ड मिलेगा, महारत्न मिलेगा, वैसा ही उसको फाइनेंशियल हेल्प दी जाती है सरकार के द्वारा। SECI has also achieved the highest credit rating AAA by ICRA. ICRA एक रेटिंग एजेंसी है जिसको, जिसने सेकी को ट्रिपल ए का रेटिंग दिया है। SECI is one of the implementing agencies for renewable energy project. Renewable, new and renewable energy के सारे प्रोजेक्ट सेकी ही देखती है। कंट्रीब्यूशन टू सोलर सेक्टर, अगर सोलर सेक्टर में देखा जाए तो सेकी का क्या-क्या कंट्रीब्यूशन है। SECI has a played a key role in the development of innovative solar power technology. News में आ चुका है, क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है आपका floating, floating solar power plant. ये जो फ्लोटिंग है ये क्या होता है कि जो सोलर पैनल है इसका एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक होता है कि ये जगह बहुत ऑक्यूपाई करता है। इस जगह बहुत ऑक्यूपाई करने की वजह से इसको क्या किया गया कि जो समुद्र है, जो सी एरियाज है, जो वाटर एरियाज हैं, वहां पे तैरता हुआ सोलर पैनल बिछाया गया है। तो ये टेक्नोलॉजी आपका सेकी ही लेके आया था।
Solar wind hybrid system, solar भी हो और विंड भी हो, हाइब्रिड सिस्टम, ये जो टेक्नोलॉजी है ये सेकी के द्वारा ही लाया गया था। ये बहुत बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। जो भी बच्चे साइंस एंड टेक पढ़े होंगे तो अगर वो सोर्सेस ऑफ एनर्जी पढ़े होंगे, उस सोर्सेस ऑफ एनर्जी में जब वो सोलर पढ़े होंगे तो सोलर में फ्लोटिंग जरूर पढ़े होंगे। It has been involved in the auction of large scale solar project which has attracted significant investment from domestic and international players. बस बस यही एक मैटर है जिसकी वजह से सेकी अडानी के साथ जुड़ा हुआ है। देखिए सिंपल सी बात है कि अडानी को फंडिंग चाहिए, अडानी को फंडिंग चाहिए तो किसी से लाइसेंस चाहिए, तो गलत तरीके से फंडिंग उठाने के लिए ऐसा कहा जा रहा है, मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा कहा जा रहा है कि अडानी साहब ने किसी को घूस दिया है। अडानी साहब ने किसी को घूस दिया है, मतलब गलत तरीके से फंड को अरेंज करने में, और यही मामला चला हुआ है। तो देखिए ये क्वेश्चन नहीं आने जा रहा है, क्वेश्चन क्या आएगा, जो टेक्निकल आपसे रिलेटेड है वही क्वेश्चन आएगा सेकी, क्योंकि क्योंकि ये जो लाइसेंस है ये जो उनको नहीं दिया जा रहा था लेकिन उनको बाद में दिया गया। In addition to SECI, in addition SECI has implemented various initiative to promote the use of solar energy in rural and remote areas. ठीक है, रूरल और रिमोट एरियाज में कई जगह पे स्ट्रीट लाइट में आपके प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट किए गए हैं, वो सेकी के द्वारा ही किया गया है। सो ये आपका मेजर कंट्रीब्यूशन है आपका सेकी का। ठीक है, तो ये था हमारा आज का Current Affairs. ये जितने भी न्यूज हैं, बड़े-बड़े लोगों के जो न्यूज होते हैं, ये सुनिए, लेकिन सुन के इसको निकालिए, इसके एग्जाम से रिलेटेड नहीं है, लेकिन उसमें आप ये ढूंढिए, अगर वो इकोनॉमी से रिलेटेड है तो उसमें यह ढूंढना होगा कि इसमें एक सेंटर पॉइंट कौन है। तो सेंटर पॉइंट जो आपके जीएस से रिलेटेड है वो इसमें ये सेकी था। थोड़ा सा जो अलग है वो है आपका फॉरेन इन्वेस्टर्स। तो फॉरेन इन्वेस्टर से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, सेकी से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो ये फॉरेन इन्वेस्टर्स के बारे में ऑलरेडी मैं कई बार दूसरे सेशन में वीडियोस में मैं बता चुका हूँ, सो यहाँ पे वो डिस्कस करना ज़रूरी नहीं था। लेकिन आपके इस एग्जाम के लिए ये जो पिछले दस दिनों से जो न्यूज़ चल रहा है, इस न्यूज़ में जो सबसे इंपॉर्टेंट जो सेक्शन निकल के आया है वो सेकी, जो कि मैंने आपको डिस्कस किया। अगले सेशन में हम लोग मिलते हैं। आरबीआई, ये जो आरबीआई है इतना सोना क्यों मंगा रही है, इस पे हम लोग डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.